नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। रोंग में एंड्रोकीज नामक गुलाम अपने मालिक से परेशान होकर जंगल में भाग गया। वहां उसकी मुलाकात एक घायल शेर से हुई। शेर बार-बार अपना पंजा उठा रहा था। पहले तो इंड्रोकीज डरा फिर साहस कर उसके पास गया और उसके पंजे में फंसा कांटा उसने निकाल दिया। शेर ने उसके हाथों को चाटकर आभार प्रकट किया और फिर जंगल में चुप-चाप चला गया। एक दिन मालिक के आदमियों ने इंड्रोकीज को ढूंड निकाला और पकड़ कर समराट के पास ले गये। समराट ने उसे भूखी शेर के सामने दलवाने की आग गया दी। सारी जंता के सामने इंड्रोकीज को एक खुले मैदान में लाया गया। एक गूखा शेर दोरता हुआ आया पर इंड्रोकीज पर आक्रमन की जगह उसका हाथ चाटने लगा। वस्तुत यह वही शेर था जिसके पंजे से इंड्रोकीज ने काटा निकाला था। वह इंड्रोकीज को पहचान गया था। आश्चर्य चकित समराथ को इंड्रोकीज ने पूरी घटना सुनाई। समराथ ने उसक शमा कर आजाद कर दिया और शेर को जंगल में छुड़वा दिया।